श्री स्वामिनारायन भगवाननी जै अक्षर पुर्षोत्तम महराजनी जै गुणातितानंद स्वामी महराजनी जै भगजी महराजनी जै शास्त्री जी महराजनी जै योगी जी महराजनी जै प्रमुक स्वामी महराज नी जै, महंत स्वामी महराज नी जै, प्रमुक स्वामी महराज शताप्दी महोच सवनी जै श्रीहरी जयंती पर्व अंतरगत आयोजित, आप प्रवचेंश्रणीना चतुर्थ दिने उपस्तित, आप सवने जे स्वामी नाराय आओ, सर्व प्रथम संत व्रुंद साथे गदगद भावे अपने सो दूनमा जुडाईए नारायन नटवर घनशाम स्वामी नारायन भगवान नारायन नटवर घनशाम स्वामी नारायन भगवान जय आक्षरपति पुर्शोताम जय जय स्वामी सहजानांद जय आक्षरपति पुर्शोताम जय जय स्वामी सहजानांद गुणाति तानंद स्वामी मुणा आक्षर सहजानंद एक परमेश्वार गुणाति तानन्द स्वामी मुड़याक्षर सहजानन्द एक परमेश्वर गुणाति तानन्द स्वामी मुड़याक्षर सहजानन्द एक परमेश्वर गुणाति तानन्द स्वामी मुड़याक्षर सहजानन्द एक परमेश्वर एम समझीने लेशे नाम ते तो जाशे आक्षर धाम एम समझीने लेशे नाम ते तो जाशे आक्षर धाम जय आक्षर पति पुर्शोताम जय जय स्वामी सहजानन्द जय आक्षर पति पुर्शोताम जय जय स्वामी सहजानन्द स्वामी सहजानन्द माहराज योगी जी माहराज माविच र्यापार स्वामी सहजानन्द माहराज योगी जी माहराज माविच र्यापार Swami Sahajanand Maharaj, Pramukh Swami Maa Vichriyapar Swami Sahajanand Maharaj, Pramukh Swami Maa Vichriyapar Swami Sahajanand Maharaj, Mahant Swami Maa Vichriyaj Swami Sahajanand Maharaj, Mahant Swami Maa Vichriyaj Haan Mahant Swami Maa Vichriyaj, Aniek Jeevona Kalyaan Kaj Mahant Swami Maa Vichriyaj, Aniek Jeevona Kalyaan Kaj Jaya Aakshar Patipur Shotam, Jaya Jaya Swami Sahajanand Jaya Aakshar Patipur Shotam, Jaya Jaya Swami Sahajanand Narayana Natvar Ghanashyam, Swami Narayana Bhagavan Narayana Natvar Ghanashyam, Swami Narayana Bhagavan Jaya Aakshar Patipur Shotam, Jaya Jaya Swami Sahajanand Jaya Aakshar Patipur Shotam, Jaya Jaya Swami Sahajanand Jaya Jaya Swami Sahajanand Jaya Swamajan, Anffe अक्षर पुर्षतम महाराज नी जै गुनातितानन्दस्वामी महाराज नी जै भगत जी महाराज नी जै शास्त्री जी महाराज नी जै योगी जी महाराज नी जै प्रमुक्स्वामी महाराज नी जै महंत्स्वामी महाराज नी जै प्रमुक्स्वामी महाराज नी जै प्रमुक्स्वामी महाराज शताब्धी महोत्सव नी जै संस्कृत साहित्यना सदा बाहार कवी श्री भव भूतिये पोतानी अमर क्रूती उत्तर रामचरीतम्मा तेवोना अनुभवने अवलोक कन्ने रजु करता लख्यू छे के लोकोत तराणाम चेतांसी कोही विग्नातुम अर्खती अर्थात जे लोकोत्तर विभूतियों होई छे एनी आंत्रिक सम्रुद्धीने समझवी ए मरत्य मान्वीना गजा बाहरनी वाद छे आ विद्धाननों जाने तलपदी गुजराती मा तर्जुमों करता होई तेम अक्षर भ्रह्म श्री गुणातितानन स्वामिये पन कहुं छे के सुर्यनों अभीप्राई पतंगियुशु धूर जाने स्वामिनी या वाद बिल्कूल बराबर छे कारण के हाथीनू वजन कीडी केवरीते करी शके गरुडनी गतीनों ताग गोकल गाई केवरीते काडी शके गमे तेवों खुशर तर्वय यो होई ते कदाच तड़ावना तड़िये ताड़ी दैयावी शके परंतु समुद्र ना तड़िये पहुचुवा मियानू गजु केटलू एज रिते जगदिश्वर ने समझवा माटे जीवनों पनों कायम टुको पड़े यहम छे एटलेज उपनिशतकालिन रुशियो जैरे भगवानना स्वरुपनू वर्णन करवा बैठा त्यारे अंते नेती नेती के भगवानने आवा पन न कही शकाई आवा पन न कही शकाई आएम कही ने छुटी पड़े आज कदा चेटलेज माहराश्ट्रियन संत कवी गिनानेश्वरे पन लखी दिदू हशे के इश्वर ने मापवो ये आकाशने गलेफ चढ़ावा जेवु काम जे ओशिका ने आपड़े गलेफ चढ़ावी शकीए आकाशने कदी नहीं एम जीव द्वारा भगवानने समझवा ये अत्यांत दुषकर कारिया चे परन्तु ये जेटलू अगरू छे एटलू ज अनिवारिय पण चे कारण के उपनिश्द कहे चे तमेव विदित्वा अती मृत्यू मेती नान्यह पंथा विद्यते या नाय भगवानना स्वरूपने जानी नेज आ जीव मृत्यूने पार करी शकेश एटले ए स्वरूपने समझवानी अनिवारियताश अने एटले ज भगवान मुमुक्षुओ माटे वखते वखते पोतानू स्वरूप उद्गाटित करता रहाश कठूपनी शदमा लख्यू के तस्य एश आत्मा विवरूणूते तनुम स्वाम एवा मुमुक्षुओ माटे भगवान पोतानू स्वरूप एक खुल्लू करेश आ तेवनी जीवपर नी दया छे जेम असाध्य दर्दथी रिबाता दर्दीने स्वस्थ करवा माटे डौक्टर पोतानो परीचे आपे ये डौक्टरनो उपकार छेनी आत्म प्रशमसा नथी गणितना दाखलानी गुच उकेलवानी गण मथल करी रहला विद्यार्थीने मददरूप बनवा माटे प्राध्यापक पोतानी ओलक हापे एमा सहाई नी भावना छे स्वशलागानी नहीं एम जीवने भव सागर माथी उगार्वा माटे भगवान पोताना स्वरूपनी वात करे शे एमनी दयाश आवी दया श्रीकृष्ण भगवाने अरजून पर वर्सावी शे एमा एना गितानी अंदर आपणने दाखला मले शे एवीज रिते स्व्रीमत भागवतमा पन भगवाने पोताना भक्तो समक्ष पोताना स्वरूप संबंदी वातों करिया नी माहिती प्राप्तत थाई शे भगवान स्वामी नाराणे पन आज कारण थी पोतानू स्वरूप ओडखावा माटे पोताना श्री मुखे अनेक वार पोतानी वातों करीशे, जे एमना उपदेश ग्रंध वचना मृत्मा संग्रुहित करवा मा आवीशे। ये वचना मृत्मा हिलोडता शब्द सरोवर्नी सपाटी पर भगवान स्वामी नारायनु जे व्यक्तित्व तरेशे, नितरेशे, तरवरेशे, एना आधारे आजे भग बगवान स्वामी नारायना स्वरुपनी कैंक जाखी पामवानों आपडे प्रहत्न करीशू। बगवान स्वामी नारायने वचना मृत गडडा मध्य प्रक्रणना पंचावन्नी अंदर रेव कहू छे, के ज्यारे आमे घर मुकी ने निस्रया, त्यारे तो अमने वस्त्र राकू पण गमतू नहीं, अने वनमाज रेवू गमतू, अने वनने विशे मोटा मोटा सर पसी हाथी इत्यादिक अनन्त जनावर दिठामा आव्या, पण हैयामा मरवा नितो लेश पण बीक लाकती नहीं, एवी रिते अमे महा वननने विशे सदाई निर्भई रहता, तो स्वामी नारणनू व्यक्तित्व, तेओना शब्दोना अधार आपणने ख्याल आवे छेक एक निर्भई व्यक्तित्व हतु, बगवत गितामा दैवी गुणों नी यादी स्तोलमा अध्याईमा कृष्ण भगवाने आपी छे, एमा प्रथमज गुण अभयम सत्व संशु कारण के आ निर्भईता ये अनेक गुणों नी जननी छे, तो बगवान स्वामी नारण मा ए प्रक्रूती हती, तेओ ये सद्गुरु मुक्तानन स्वामी ने पन लोजना आश्रम मा वाद करेली के जाजी ज्यां हती व्रुक्ष्णी जाडी, हता त्यां बहु हाथी अनाड वरु वागने रिचना व्रुंद, फर्ता पाडा अरना स्वच्छंद, जनने जावाना नहीं रस्ता, रात दिन एवामा अमें वसता, केवी घीच जाडी के जियां जवानों कोई रस्तो सुझे नी, अने अनेक प्रकार ना आवा, मानव वक्षी पशुव फर्ता होए, एन वच्चे बगवान स्वामी नाराइण केछे के अमें सदा निर्भई थेने रहता, महावनने विशे, गणा तो पोता ना घर मा पन गबरू थेने फर्ता होई, जारे बगवान स्वामी नाराइण अग्यार वश्नी उम्मरे, आवा वन्य पशुव नी वच्चे निर्भई थका विचरता, तेवो नी जारे अग्यार वश्नी उम्मर हती, त्यारे सन सत्तर सो बाणू मा तेवो विच्रण करता करता श्रीपूर नामना शहर मा पहुंचया, ते वखते सुरियास न थाई चुके येलो, अने रात वासो करवा माटे भगवान स्वामी नाराइणे एक म मठना ओटले मुकाम करयो, ते वखत ये मठना महंत निर्मल पूरी जी हता, दश नामी परमपरा मा आवता ये महंत जी ए निलकंट वर्णी ने कईू, के तमे मठमा आवी ने रोकावतो सारू कारण कहिया तो जंगली परशुओनो त्रास छे ने रातरे तमने लोको फाडी त्यारे निलकंट वर्णी जेवनी मातर अग्यार वर्श्णी उमर हती, त्याव ये मठना महंतMAN जीने कईू, के आत्मा करिये मरतो नतीज, सदा शरीरे ठरतो नतीज, गनानी मूवाती डरतो नतीज, ते हर्ष शोके करतो नतीज तो आटली निर्भाईता अग्यार वर्ष्णी उम्मर्यमना जिवन मां हती ये भगवान स्वामी नाराण जारे पंदर वर्ष्णा हता त्यारे सन सत्तर सो छन्नू मां तेओ नेपाणना काठ मंडू शहर मां प्रवेश्वा गया तिये वखाते ये शहरना दर्वाजे केटला खाखी बावावनी जमात पडेली तियो ये निलकंट वर्णी ने वार्या अने कयू के आ नगर मां जवाज यहू नथी काँके त्यानो जे राजा शे ये राजा ने पेटनू दर्द उपडियू शे अने दर्द कोई मताडी न आपे तो येने कैद खाना मां पूरे शे आवा तो गणा साधू संतो नेमने कैद मां पूरे शे अमने खबर पड़ी एटले अमें पड़े अमां जता खचक्या येचे नहीं आ पड़े रहाज जारे निलकंट वर्णी ना वाद करवा मां आवी त्यारे निलकंट वर्णी ये एब आवाओने कयू के जे मौत जानी डरी जाय जोगी योगी नहीं भूतळ तेह भोगी के हूँ क्यारे मौत थी डर्यो नथी अने जे देहने तो त्रुन तुल्य जाने ते मौत नो त्रास उरेन आने अमे तो आ शरीर ने एक तर्णखला थी विशे समझता न थी अने आम कहिंते वो काठमंडू शहर मा प्रवेशेला तो आपणने ख्याल आवे छे के ये एमने वचना मुरुत मा जे कयू के महा वनने विशे सदा निर्भई रहता ये एमनी लोकोत्तर प्रतिभा हती वर्त्रो अरिय लख्यू छे के आहार निद्रा भय मैथु नम्च सामान्यम एतत पशुभीर नराणा आहार निद्रा भय औने मैथुन नी भावना ए सामान रिते मनुष्यों मा जोवा मलेच छे परन्द भगवान स्वामी नाराइन मा मनुष्यमा सर्वसामान्य पणे जोवा मलतो भई बिलकुल नोतो ए समझावे छे के तेवो एक मानवेतर विभूती हता अने आवी निर्भाई तानु कारण ए एमनी अखंड आत्मदर्शिष्थिती हती भगवान स्वामी नाराणे मध्याना पांतरिस्मा वचनामुणत्मा कयू छे कि हुँ रामानंद स्वामी पासे आव्या मोर पन मारा आत्माने साक्षात देखतो अने हमने पन देखूँछु औने ते आत्मा सुर्यना प्रकाष युकता छे अने मारी सर्वे क्रियाने विशे मने आत्मानू क्षन मात्र पन विस्मरन थतो नथि आज दुनियानी अंदर हुँ आत्माचु ए मानीने सलंग एक कल्लाक जीवनारी व्यक्तियोपन मलवी दुरलव्च। तरे भगवान स्वामी नाराण कहे छे के मने 24 कल्लाक माथी एक ख्षण पन हुँ आत्माचु ए ग्नाननु विस्मरण थतू नाथी। तो आवा पोते अखंड आत्मदर्शी हता एने कारणे तेवो सदा निर्भई हता। ये भगवान स्वामी नाराण पोताना श्री मुखे वचनामृतनी अंदर पोतानी निरलेप स्थितिनू पन उद्गाटन करेश। सामानी रिते जेम दरेक ने पाणी पलाणी मुखेश। इविज रिते प्रवृत्ति अने पंच विशय दरेक जीवने लब्दी नाखेश। ये नियनर गमे तेवो होई ये पन लब्टाया विना रहतो नथी। परन्तु भगवान स्वामी नाराइन सामसारिक प्रवृत्ति अने पंच विशय ये बन्नेति निरले भथा। मध्य प्रक्राणना ओगण चालिसमा बचनावृत्मा तेवो कहे छे कि अमारे एम वर्ते छेजे देहे करीने पंच प्रकारना विशय संपन्ती पदार्थोनों सुजे एटलो योग होई परन्त यानों मनमा घाट न थाए अने स्वप्नमा पन आवेनी अने बार्थी गमे प्रवरुत्ति मा रहा होईये परन्त ज्यारे पोताना आत्मा सामी ध्रश्टी करिये त्यारे काचबाना अंगनी पैठे सर्वे वृत्ति ओ संकेलाई ने आत्म स्वरुपने पामी जाए अने परम सुख रुपे वर्ताए तो पंच विशय के प्रवरुत्ति एक कशायनों ये वगावान स्वामी नाराण ने अडतो नहीं जे हम पदम पत्र मिवाम भसा ये भगवत गिता नियंदर लख Himself के पाणी मा कमण रे परन्त ये पाणी नों पाश कमण ना पत्र पड अडतो नसी इवीरिते वगवान स्वामी नाराणा समसार नियंदर है ता कोई पन वस्त्र ने आपने पाणी मा पलाडिये औने पछी निचोव ये तो पाणी नितरे परंतु रेंकोट ने पाणी मा डुबाडी निचोवा थी पाणी नितरतु नथी कारण के कपडु पाणी ने शोशी लेए छे, चुसी लेए छे, परन्तु रेंकोटु पर तो पाणी पड़ियू नथी के सर्यू नथी इविज निते भगवान स्वामी नारेण आ निरलेब थका विचरता है एमने प्रथम प्रक्रना तोंतेरमा वच्राउतमा पन कहूँ छे, क्या मुर्जी भ्रमचारी अमारा स्वभावने जाने छे जे, महराज तो आकाश सर्खा निरलेब छे व्यक्तिनू व्यक्तित्व एनी साथे पढ़चायो थईने रहनारी व्यक्तिने बराबर खबर पड़े तो मुर्जी भ्रमचारी कायानी साथे छायानी जम श्रीजी माराजनी सेवा मा रहता परन्ति यहना अंतरमा कबूला थती के भगवान स्वामी नाराइन आकाश सर्खा असंगीज अंत्याना 21 मा वच्चनामुलत मा पन भगवान स्वामी नाराइने कईू के अमे भगवान औने भगवान ना भक्तने अर्थे लाखो मानस ना भीडा मा रहिये छे तेम छताई जेवों वन्मा रहिये औने निर्बंद रहेवाई एवोज अमारे रहेवाई तो भीड़नी अंदर हेवा छता प्रवरुत्ती करवा छता पंच विशयनों योग होवा छता कदी ये एमने कोईपन प्रकारनों पाश ये लागयों नोतो जम अगनी ने उधाई न लागे औने महामणी ने मेल न वडगे एम भगवान स्वामी नाराइन आ संसार्थी निर्लेव हता औने निर्लेव ता केटली कक्षा सुधी नी तो अंत्यना ओगण चारिसमा वचनामरुत्नी अंदर भगवान स्वामी नाराइन कहे छे के अमारे स् तुरत अमदावाद वडोद्रे वडताले जईये छे त्यारे त्यां हजारों मानस भेगा थाई छे अने माने छे अने वाजते गाचते करीने अती संदमान करीने पदरावे छे अने त्यां भारे भारे जाईगाओ जोयामा आवे छे तथा पी ज्यारे पोताना आत्मा सामी द त्रश्टी करिये, त्यारे मा कोई ठेकाणे बंदाई जवातू नथी। अने पुर्वदेहनी जम विस्म्रूती हैं आ पंच विशय नी पन विस्म्रूती थाई जाई। पुर्वदेहमा आपणे गमे तेटला पंच विशय भोग्लिया होई, छतापन अत्यारेनी कोई स्म्रूती आपणने नथी, तो भगवान स्वामी नाराइणने आटली हद सुधी नी निरलेपता ये सहज सिद्ध हती, का पाणी उपर रहे पद्म जेम ये रिते तेवो 19 वर् संशन तो सवाल एवो पुछयो छे, कि किम अस्ती कस्चिद असो इयती लोके यस्य निर्विकारं यववनं अतिक्रान्तं, कि छेको या दुनियामा एवो पुरुष, कि जेने निर्विकार यववन वितावियो होई, अर्थात निर्विकारी रहेवू ए अत्यांत अशक्य परन्तु भगवान स्वामी नाराइण नी आ निर्वीकार स्थिती अती अलोकी खती तेवे गड़डा मध्य प्रक्रणना ते त्रीसमा वच्राउतमा कयू छे के जे दिवस्थकी आमें जन्मियां छे त्यार्थी माडी ने आज दिन परियंत जागरतमा के स्वप्नमा अमने जो दनके स्थ्री नो बुंडो गाट थयो होई तो आ समग्रप परम हमसना सम छे एवी रित्य में सदाई निर्दोष पणे छे पोतानी निर्वीकार स्थिती नी वात केटली खोंखारी नहीं भगवान स्वामी नाराण कही रहाच के जागरत अने स्वप्नमा दनके स्थ्र संबन्दी कोई मलिन विचार भुंडो गाट यह अत्यार सोधी थायो नथी आ वच्णामुद जेव त्येव जैरे उद्वोधी रहाच केरे एमनी उम्मर त्येतालिस वर्ष नीश परन्तु त्येतालिस वर्ष मा एक पण भुंडो गाट नहीं तो केटलू बदू एमनू म इन निर्वीकार हतु यह क्यारे खबर पड़े जारे एमना योगमा आवनारा निर्वीकारी थाई गया आम तो निर्वीकारी स्थिती आंतरिक बाबच्चे नरी आंके देखा एवू न थी जब मगजमा भरेलू गनान यह कोई जोई शक्तू न थी परन्तु यह व्यक्ति पासे आवा थी कोई बिजो जो गनानी थाई जाए तो खबर पड़े का आ व्यक्तिना मगजमा गनान भरेलू हो जोईए भुमीनु सत्व ये जारे फसल पाके त्यारे परखाईश रुक्षनु सत्व ये जारे फोड आवे त्यारे खबर पड़ेश ए भगवान स्वामी नार गुरु ब्रह्मानन स्वामी एनी वाद करता भगवान स्वामी नारायने जेतल पूर्णा बिजा वचनावुणत में एव कयू शे के विकार नो हेतू होवा छता पण जेनू मन निर्वीकार रे ये यती शे आने एम कईने हनमान जी तथा लक्ष्मन जीना यती पणानी वा विक्रियंते ये शामन चेतांसित एव धी राहा विकार ना हेतू मा पण एनू मन विकार ने न पामे टलू नहीं एना स्पर्षम मात्र थी पशो प्रजातिना विकारो शमी जता जारे सन अधार्सो अठ्याविस्नी सालमा मगवान स्वामी नारायन जुनागर पधार्या आ एमने एक मदोन्मत वाली गोडो ये ब्रह्मान स्वामी ने बैस्वा सारू ओताना मानसो द्वारा मुकला आवियो परंतु ब्रह्मान स्वामी वाली गोडाने जुईने समझी गया कि आमां दिवाननी मेली मुराद छे कांके वाली गोडो ये उत्तम प्रकार ना वचेरा उ चीमिनेेनी करवा माके ज्या रें दिवान आओं कारशर है चुए औने वाली गोडो ब्रह्मान शुवाई पासे आवहो तवी ऑना कानमा स्वामान मंत्र फुँक्यों एनी प्रदक्षिना फरीनानी पीट पसवारी औने पची एनी उपर एमने सवारी करी औने नगर यात्रामा जया वाजा वगर ये गगर ता ता औने काठी दरबारों तेवों नी गोडियों पर सवार थेने गुमता ता एक गोडियों नी वच्चे एक वाली गोडाने लई गय शान्ती थी समग्र नगर यात्रामा फर्यो औने लेश पन्याने उत्पात मचावेओ नहीं तो ब्रह्मानन स्वामी ना स्पर्श्व मात्रथी पशुना विकार टढी गया तो ब्रह्मान स्वामी निर्विकार केवा अन एवा ब्रह्मान साइने तयार करना रा भगवान स्वामी नाराणी निर्विकारी स्थिते नुशू कैवू, तो एवात यहां एमने वच्णा मृत्मी अंदर करी शे, तो भगवान स्वामी नाराण ये निर्भई जेवा हता, एवाज एपोते निर्लेफ हता, अने अधि भक्त मोटो शे ने आ हरी भक्त नानो शे एम पन नथी जनातू अने बदाय हरी भक्त सर्खा जनाई शे अने राजाने रंक ते पन सम वर्ते शे तो आ भगवान स्वामी नारणी स्थिती हती कि एमने नाना मोटा धनवान गरी यह वो कोई भेद नोतों भगवान स्वामी नारणी पोते आगल प्रथम ना तोंतेर मा वचनोत मा एम पन खहे छे कि अमारी पासे रहनारा अमारा सेवको जाने छे कि माहराद ने कोई पार्कू पण नथी औने कोई पोतानू पण नथी तो आ रिते भगवान स्वामी नारणी आवी सम द्रश्टी हती अने एटले तेवो देवी पुजक सग्रामना कुबानी अंदर गाबानी गोदडी पर पन प्रेम्थी बिराजी शक्या तो कुषण कुवर बाजे 500 गामनू रजवाडू एना माली खता एवाना मेलनी अंदर पन तेवो प्रेम्थी पधारी शक्या जे भगवान स्वामी नाराएण सुर्ती भक्तों ना सुवण थाड़ने नर आवेला मेवा मिष्टान जमी शक्या एज भगवान स्वामी नाराएण मेला गेला कपडा मा विटी ने आवेलो काचो पाको जीवन बगत नो रोटलो पन एज सनेह थी आरोगी शक्या तो आवी एमनी सम्ध द्रष्टी स्थिती हती, एमना माटे धुडियात होई, कि उजडियात होई, ए बनने समान हता। जम सुरिया छे, ए दरेक ने एक सर्खो प्रकाश आपेश, पवंच ए दरेक ने एक सर्खी शितल ता बक्षे छे, वर्साद बधा माटे वर्से छे, एम भगवान स्वामी नाराइन पन सर्वना थाईने रहेला। इवी संभ द्रष्टा स्थिती नी साथे, तेवो केवा स्थित प्रग्न हता। एनी वाद पन भगवान स्वामी नाराइने एम ना वचनावरुद घडड़ा मध्य तेरिनी अंदर करी छे, एमा भगवान कहे छे के सारा पंच विशय, तथा नर्सा पंच विशय, ए सम वर्तेश, औने त्रिलोकीनू राज्य करवू, औने ठिकरू लईने मागी खावू, ए पन सम वर्तेश, औने कोई घरेणा, पुष्प, सारा वस्त्र के चंदन चड़ावे, के कोई धूड नाखे, ते ब्याई पन सम वर्तेश, औने कोई मान आपे, तथा कोई अपमान कर ते ब्याई पन सम वर्तेश, तो आ एमना जिवन नी अंदर स्थित प्रज्ण स्थिती हती, सूख आवे के दुख, जय होई के पराजै, मान होई के अपमान, दरेक द्वन्दों मां एमनी स्थिती एक समान रहती, कोई पन उपदेशक ने कसोटी ये अईया थाई याईश, क ये अपदेशक ने केटलू गनान पचिव शे, कारण के जो आ रिते गनान पचिव ना होई, तेना जिवन नी अंदर आवा प्रसंगों मां ये पोते अकड़ाई जाई, अने एकदम पोते अपसेट थेई जाई, भगवान स्वामी नाराइन ने अनेक विद्वन वो आवे जिवन मां प्रेमनी स्थिती एक समान रही, जारे तेवो सन सत्तर सो नवानु मां जुनागडणी अंदर गोदावाउ मां धर्मदासनी जग्यामां सदावरत लही ने एक ठेकाने जमबा माटे बैठा, तरे केटलाग जमातियों ये आवी ने ये लोकन उबा कर ये यानी आ आउ अपमान अने बिजी बाजु सन अधार सो पच्चीस मां वडोद्राना गायकवाड सरकारे भव्य नगर यात्रा काडी आमने पूर्णी अंदर पदराव्या, पन ए सन्दमान के पिलू अपमान बनने मां एमनी मुखा कृती ए एक समान, तो आ रिते हमनी स्थित प्रग न स्थिती पन या वच्चनावुतनी अंदर भगवान स्वामी नाराणे उदगाटित करीश, जिवा ए पोते संध्रष्टा हता, जिवा ए स्थित प्रग्न हता, इवाज ए पोते सेवग भावती युक्त हता, आटलू बदू सामर्थियो होवा छता पन भगवान स्वामी नाराण मध्यना 28 मा वच्चनावुतमा कहे छे, कि अमारे तो भगवान नो राजीपो थया सारू, जन्मो जन्म भगवान ना भक्तनी सेवाज करवीश, तो आयमना जिवन नी अंदर एक ध्रडता हती, एज वच्चनावुतमा भगवान स्वामी नाराण आगण कहे छे, कि ये मारे तो एज अंग छे, जे कोई भगवान नो भक्त होई, तो हुँतो ये भगवान ना भक्त नो पन भक्त हचु, आने एज मारे विशे मोटाई छे, आने जेमा आ गुण ना होई तेमा कोई जातनी मोटाई श्वभे ने, आने हुँ भगवान ना भक्तनी भक्ती करू तो आ प्रकारे भगवान स्वामी नाराएण अत्यांत नम्र भावे सेवक थाईने आ सत्संग नी अंदर रहा। जेम नमेचे फडवान व्रुक्ष तेम नमेचे कुडवान दक्ष। दक्ष होवा छता, कुषण होवा छता, समर्थ होवा छता, हम्मेचा दरेकनी सेवाने पोते इचता, दरेकनी आगण दास भावे वर्तता। एमना माटे लखायले एक स्तोत्रमा सद्गुरु शतान स्वामी पोते कहे छे के स्नेहातूर स्वतभयातूर आमयावी, यद्वक्षुदातूर जनष्च विहायमानम, दैन्यम भजेयूरिह सत्सु तथा चरंतम, त्वाम भक्ति धर्मतनयम शरणम प्रपद्ये। जेम स्नेहातूर व्यक्ती, कामासक्त व्यक्ती, एक जेमा आसक्त थायों यह नियागले मान नथी राकतो। एक जेमा आसक्त थायों यह गम्मे देटलू अपमान करे, तो पने सहन करीले। बयातूर मानस, क्षुदातूर गुख्यो मानस, एपन हम्मेशा दीन आधीन थायने रहतो होई शे, एवी रिते भगवान संतोना समूमा, सत्सेंग्योना समूमा दीन आधीन थायने रहता। बगवान स्वामिनारण एमना जिवन मा, हरी भक्तोना खेतर मा, हाथ मा दाटर लू लईने मौल पन भाड़्याश। तेवे हरी भक्तोने दण्वत, संतोने दण्वत करेना दाखला नोधायाश। अरे संतोना चर्णाम्रुत पिधाना प्रसंगो पन एमना जिवन नि अंदर नोधायाश। हरी भक्तों ना वाहन ये पोते हाक्याना प्रसंग यमना जीवन नी अंदर बन्या छे तो आ बदा उपर थे आपड़ने ख्याल आवे छे के तेवो अत्यंत नम्र हता अने अत्यंत सेवा भावी हता रथमना दसमा वचना मृत्मा भगवान स्वामी नारायने तेवो जयारे वेंकट आद्रिती सेतोबंद रामेश्वर जता हता अने रस्ता मा सेवकराम नामनों जे सादू मोड़े अनी जे सेवा करेली येनू वर्णन केरूँ छे नियू पति आपनने खबर पड़े के गुण येमना कण कण मा रसायेलो हतो ये सेवकराम सादू ने अतिशय जाडा थाई गयाता तेना माटे नी पतारी ये जंगल मा तो क्या थी करवी और केड़ना पांदड़ा लावी ने कहा थूँची पतारी भगवान स्वामी नारा ने बना विया भी ये सेवकरामना पन न करे इवी सेवा तेवोए आ सेवकरामनी करेली तो सम द्रष्टा औने स्थित प्रग्नेवा श्रीजी महराज अधना सेवक पन हता येमना वचनाम्रुत उपरती आपने ख्याल आवेश येमनी प्रक्रुती अत्यंत दयालु हती मध्यन 28 मा वचनाम्रुत मा भगवान स्वामिनाराण स्वायम कहे छे कि अमारो दयालु स्वभाव छे अने भगवानना भक्त उपरतो अमारे अतीशई दया वरतेश ये दया कई हदनी हती तेनू पन वर्णन करता मध्यना साहिठ मा वचनाम्रुत मा भगवान स्वामिनारा पुर्वा देश मा बावाओनी जमाद बेळो हतो, त्यारे तेवो ये मने कयू किया तांदर जानी लिली भाजी तोडो, त्यारे अमें कयू किया अमा जीव छे, माटि अमें नहीं तोडिये, त्यारे एक जने तर्वार उगाडी ने अमने डारो दीदो, छता पण अमें या वालो स्वभावश, एक लिला त्रूनने पण उखाडवानू मन न थाए, अने कयारे जारे पोतानू माथो डूल थवानी न अबत वागी गई होई, तो पोतानू मस्तक जेव तो भले जाए, पण एक लिलू घास उखाडी ने, हुँ एटली पण हिंसा करवा तैयार न तो आवी प्रकार्णनों एक दयावान स्वभाव भगवान स्वामी नारणनों हतो, पोताना द्वेशी होई, एनी उपर पण एमना दयाना मेग वर्सी पड़ता, विस्टनगर ने एक ब्रामान शोभाराम, येने भगवान स्वामी नारण विशे, कोई कारण सर अत्यांत वेर भाव बंधा एलो, अने एने एक वार छड़े चोकेऊ कईऊ सत्सें योने, कि ये जो तमारो स्वामी नारण खरेकर भगवान होई, तो हूँ आठ दिवस मां आंदड़ो थाओ, तो आठ नी जेगे चारत दिवस मां आंदड़ो थाईयो, इटले भगवान स्वामी ना एने देखतों करवा माटे, कि आपने तियां जिन प्रार्थना करिये, एनी आँख उपर हाथ फिरविये, और भगवान एने द्रस्टी पुना आपे इवा शूब भावना थी, ये शोभार आमना घेर जवा तेयार थाया, तिये वखाते शोभार आमने खवर पड़ी, ये वसंत अस्यकीम, एम भगवाननी द्या ने एपोते जिली न शक्यो, परंतु आपने ख्याल आवे, कि आटली हद सुधी नो पोतानो द्वेश करनार उपर पण, भगवान स्वामी नारहिन ये आटला द्या वान थी शक्ता, इटला माटे जमना माटे लखाय हुशे, कि एनू वर्णन करी शक्यम न थी, तो आवा अपार दयावान ए भगवान स्वामी नारहिन हता, जिवा ए दयाडू, एवा ए दिहातीत पन हता, एमने मनुष्य देह धारन करेलो, परंतु मनुष्य देहनो कोई भाव, एमना जिवन नी अंदर कोईने पन जणातो नी, कारिया मारा शरीर मा मातानो भाग जे रुदीर ने माउंस, ते रहवा दयावू न थी, माटे गणेक प्रयतने करी ने, शरीर एवू सुक्वी नाख्यू, के शरीर मा कईक वागे, तो पाणी निस्रे, पन रुदीर तो निस्रेज नहीं, आ कई अक्षा सुधी नी तपश्चरिया अमने करी हशे, एनों आपणने ख्याल आवे, प्रथन ना ओगन त्रिस्मा वचिन्याम रुत्मा पन, भगवान स्वामी नाराण कहेशे, कि आमें जे जे साधन कर्या, तेने विशे कोई रिते, आ दे रहे एमद नो तू, एमने निलकंठ वर्णी वेशे, सात वर्षना समय गाळा दर्म्यान जे तपश्चरिया करी छे, तो ए तपश्चरिया माटे एमनुआ विधान छे, कि किटलाक महिनाओ सुधी, तो केवल वायू भख्षन करी ने, यले के पाणी नू टीपू पन मुख्या सिवाई तेवो रहेला, तो आ रिते, पोता ना शरीर थी, तद्द भिन्न ये पोताने समझता, पोतानी आवी देहा तीच स्थितिनी वात, तेवे लोजमा रहीने, रामानन स्वामी जे भुजमा हता, तेवो उपर लखेला एक पत्रनी अंदर पन आपनने देखाई शे, एमा भगवान स्वामी नाराण पोतानी फ्रक्रुतीनू वर्णन करत लखे छे, कि तप करूचू कठन तने नथी मोलो पड़त हूं मने, चारे मास चोमासाना जेह, करू धारना पारना हूं तेह, वर्षो वर्ष कार्तिक मास, करू सामटा उपवास, वडि ते मासमा कोई समे, करू क्रुच्च व्रतने ते अमे, ते पची माग मास माय, करू पा पाराक क्रुच्च कहवाय, चांद्रायन एकादशी लई, सर्वे व्रत करूचू हूं सही, तेने करीने शरीर माही, लोही माउंस गयू छे सुकाई, प्राण रहा तनी एक रीत, नथी राखी में चिन्तव्यू चित्त, जेमा शरीर टके, यहो कश्टू जेमने करवानू र जिवा एक पोते निर्भई, निरलेपाने निर्वीकार, जिवा एक पोते सम द्रष्टा, स्थित प्रग्ण अने सेवक, एवाज एक पोते दयालू अने देहाति थता, परंतु एनी साथे तियो ओ एकलाज आत्मी हता। भगवान स्वामी नाराएण कार्याणी ना छठा वचनावत्मी अंदर कहे छे कि अमारे जे खावू पीवू अने ओढ़ू पहरू छे ए सर्वे सत्संगी ने अर्थेश, अने जो एम ने अर्थे न जणाए अने पोता ने अर्थे जणाए तो अमे एनो ततकाड त्याक कर अने अमे आजे देह राख्यों छे ए पण सत्संगी ने अर्थे राख्यों छे पण ए सिवाई देह राख्यानू बिजू कोई प्रयोजन न थी अने अमारा स्वभावने तो मुर्जी भ्रमचारी अने सोमलोखाचर आदिक जे हरीजन जे किटलाक समयती अमारी भेगा रया चे ते जाने छे के महराजने प्रभूना भक्त सिवाई बिजा कोई मा हेत न थी अने अमे पन मन कर्म वचने जे पर्मेश्वरना भक्त होई एने अर्थे अमारो दे श्री कृष्णार पन करी राख्यों अने भगवानना भक्त विना तो अमारे चवद लोकनी संपत्ती ए पन तनकला जेवीश तो आटली बदी भगवानना भक्तोंने विशे एमने प्रिती हती अन्तियाना 21 मा वचना मुरुत मा दो पगवान स्वामी नारायन कहे छे के एवा जे द्रड सत्संगी वैश्णव तिये जमारा सगा वाला छे तिये जमारी ना तने जात छे अने आ दे के भगवानना भक्त साथे तो अमे वी प्रिती करी राखी शे के आने काल कर्म के माया कोई ये टालवाने समर्थ न थी तो आ रिते भगवानना भक्तों ये जाने अमनू जिवन हता एना सिवाय भगवान स्वामी नारायन ने जाने कोई दुनिया नोती ये प्रकारे महराज ये भक्तों ना आत्मिय स्वजन थाईने रहा पोता ना भक्तों माती कोक ने अमने पिता भावे सूख आपियू कोक ने पुत्र भावे सूख आपियू कोक ने सखा भावे सूख आपियू निश्कवान स्वामी ये सूख जिलीने वु लखी गया के रमाडया जमाडया रुड रित्शु मल्या वड़ी वारम वार रे येते प्रिते नित्य सुख आपिया तेतो कहता आवे केम पार रे कई न शकाई इटलू बदू सुख ये पोताना भक्तों ने शिजी महराज आपता बाई भक्तों साथे तेवे नेतरा पन ताने लाच पोताना हरी भक्तों येवा काठी दर्बारों साथे गोडा खेलवीन येमने येमने सुख आपियू दरेक भक्तों ने संतों ने कंठे धर्वीन येवा पोताना सुखनी अंदर रस्बस करी दिदा तो अनेक प्रकार ना ये सुख पोताना भक्तों येमने लड़ाव्या तो आ अमे तो भगवान औने भगवान ना भक्त ने अर्थे माना सोना भीडामा रहियेच। औने भगवान ना भक्त ने अर्थे गम्मे तेटली प्रावरुत्ती करवी पड़े। एने आमे निव्रुत्ती जानियेच। अने भगवाननों भक्त गमेटला वाकमा आवे होई, पन तेहनों अमारे अवगुण आवेनी, तो आर इतनु हेत ए पोताना संतो भक्तो साथे ए भगवान स्वामी नारणने हतु, आवी आत्मियतानी साथे भगवान स्वामी नारणनी विशेषता आए कि तेवो अत्यंत अन आ सक्त हता आ दुनियानी अंदर कशाईनी अंदर एमने लेश पन स्प्रुहा नहीं मध्याना तेरमा वचना मृत्मा भगवान स्वामी नारण कहे छे कि आ संसार ने विशे अती रुडो शब्द स्पर्ष रूप रस के गंद एमा हुँ मारा मनने बांधवाने इच्छु तो पन बंधातू नथी औने अतिशय उदास रेज रमणिय पंच विशय नी अंदर पन एमनू मन लेश पन आक्रुष्ट थतू नहीं कार्याणी ना छठा वचनावत मा पन तेवये कईू कि अमारे तो काम, क्रोध, लोब, मत्सर, इर्ष्या इत्यादिकनो हैया मा लेश पन आ भाव वर्तेश, मानस ने जेम उल्टी जोएने उमको आवे, जेम विश्टा जोएने पोतानू मडू फिरवीले, जेम गमे तेवा रमणिय पंच विशय पन एनी अंदरे बगवान स्वामी नाराणनू मन ये लेश पन आसक्त थतू नहीं, तो आ रिते जेटला पोते आत्म भगवान स्वामी नाराण प्रतलना एकत्रिसमा वचरावतमा केहे छे कि आज सर्वे हरी भक्त एम समझे छे जे अक्षराति जे पुर्शोतम भगवान ते आमने प्रत्यक्षम मड़या छे औने आमे क्रुतार्थ थाया छे, तो भगवान स्वामी नाराणना समय मां लाको भक्तो ते ओने पुर्शोतम मानी ने अक्षरातित मानी ने एमनिव भजन करता आता, तो आ ए पुर्शोतम स्वयम हता, श्री जी मारा जम्दावादना सात्मा वचरावतमा पण कहे छे कि सर्वे भ्रह्मान नी ये उत्पति स्थिती अने प्रलय तेनो करता पण हुझ चु अने असंख्य करोड बिजी भुमी काओ, ये सर्वे मारे तेजे करीने तेजाई मान्च, अने हुँ वड़ी केवोशु, तो मारा पगने अंगुठे करीने जो प्रुथवी ने डगावु, तो अनंत कोटी भ्रह्मान नी प्रुथवी डगवा लागे, अने मारा तेजे करी सुर्य चंद्र तेजाई मान्च, एवो जे हुँ ते मारे विशे M समझी ने निश्चय करे, तो भगवान एवो जे हुँ ते मारे विशे मन स्थीर थाई, अने कोई काड़े व्यभीचार ने पामे नहीं, तो आरी ते पोताना अवतारी पणानी वात ये भगवान स्वामी अन्त्याना आडत्रिस्मा वचनत्मा पण खेचे के एवा सर्वो परी पुर्षोतम भगवान तेज दयाये करी ने जीवो ना कल्याण ने अर्थे आ प्रुत्वी ने विशे प्रकट थाया थका, सर्वे जनने नयन गोचर वर्तेश, अने तमारा इस्ट देव छे, अने तम मात्र फेर नतिये 2, 1, 1 जे छे, तो आ रिते वखतों वखत तेवो ये पुताना अवतारी स्वरुपने पर प्रकट करियुष, अमदावादना छठ्था वचना मृत्मा तेवो ये स्पष्ट पणे कयु कि आ सत्चेंग ने विशे जे भगवान बिराजे छे, ते पोते तो अवतारी छे, ने सर्वे ना अंतर्या मीच ने एज अक्षर धामने विशे तेजोमही छे, औने सदा साकार रूप छे, औने अनंत अइश्वर्य युक्त eine छे, औने अनंत भ्रह्मांड ना राजा धिराज छे, औन अक्षर भ्रह्मना पन कारण छे, तो या पन एमने शरवे छो, ते मने भगवान जानों छो, तो अमें ज्याज्या उस्सव समया करया हो औने जे ठेकाणे कथा वार्ता करी होई परमाउंस ब्रह्मचारी बाई-बाई-बाई-अरी भक्त सरवे भेगा थया होई, ने किरतन गव्राव्या होई, ने अमारी पुजा थैः होई, य अमारा सर्वेजे चरित्र लिला, त्याने कहवा, ने सांभळवा, औने त्यानू मनन चिंत्वन करवू, औने जैने अनू चिंत्वन अंतकाले जो थाई आवियू, तो एनो जीव ये भगवानना धामने पामे शे, ये रिते अमारा सर्वेज चरित्र क्रिया तता नामस्मरण ते कल्यान कारीश तो आ रीते बगवान स्वामी नाराईना शब्दो ध्वारा आपने ख्याल आवेशे के तेओनु व्यक्तित्व केटलू विराठ हतु केटलू विरल हतु के ये पोते सामान्य सद्गुणों थी लैने छेक अवतारी पुरू श्तुधी नो एक गुण वैभ धरावता हता पड़ेमा विशेस्ता एह हती के जिटला कई गुणों हता अहिया तो आपने थोड़ाग जोया परन्त ये तो अनन्त महोद अधी हता गुणों ना परन्त ये बध्धाज गुणों माटे भगवान स्वामी नाराईने बे वच्णुणोंत में यो कायू छे एक कई सद गुणों हता ये बद्धा तेवोना जिवन मा एकदम स्वाभावीक हता ये साधना सिद्ध नोता सहज सिद्ध हता इतला माटे निश्कुणाराण स्वामी ये लख्यू के गुणे करी अधिक छो सवती गुण स्वाभावीक छे आव्या नती जम पुष्प मा सुग स्वाभावीक छे पुष्प मा खिलता साथे जो होई जेम शेरडी नी अंदर मिठास स्वाभावीक छे ए शेरडी उगे त्यार्थी जम मिठास होई एवे ते आ बद्धा ज गुणों ये बगवान स्वामी नाराणा जिवन मा जन्तम जात हता ये कोई केडवेला के मेडव पेलान हता बिजो भगवान स्वामी नार्मा जे कई गुणों हता ये सतत रहया चे अमना जिवन मा कार्याणी ना दसमा वचनावनुत मा ते वो कहे छे कि अमे श्री रामानन स्वामी पासे आव्या त्यार्थी माडी ने आजे 21 वर्ष रत हया एमा अनंत प्रकार ना पदा भायू नथी काजी अमारे त्याग नोज इशक चे तुई 21 एकविस वर्ष सुधी भगवान स्वामी नार्यणे फोता ना गुणों ने एज इटीज टकावी राखेला आबोव मोटी वस्तुछ इट नो टुकडो आपने आम लाम्बो हात के दिने पकड़ी राखवानू के तुई तो अशक्य थही जाए अवे इंटिनी अंदर एक ग्राम पण वजन वत्तू नथी पर अन्तियाने सतत पकड़ी राखवानी आवी इटले अगुरू पडवा माडियू तेम कोई पण गुण एने कायम साध्यंत टकावी राखवो एक खुब अगरी बाब अच्छे पर भगवान स्वामी नारायन गुणों एवा हता। मगवान स्वामी नारायन अंतियाना तेरमा वच्रावत मां कहे छे कमे जारे मुक्तान स्वामी पासे आव्या, तेरे ओ ठराव करी राखेलो। कि आपड़े एक वार रामान स्वाईना दर्शन करी ने, पच्छी वनमा जी ने भगवान भजीशु पन पचितो रामानान स्वामी नी मर्जी जोई ये संप्रदाई मा रहा और या संप्रदाई बदो विस्तार्यों छता है भगवान स्वाइन नाराणी अंते ना तेरमा वचात मा केह छे कि जार्या में लोज मा आव्या और त्यार्या मारू पण महाराच केछे कि अमारू मन एवुने एवुश कोई अनी अंदर फेरफार नहीं तो आएक रहनी कहनी ये अमना जिवन मी अंदर हती ये थी ये विशेश गुणातितानन स्वामी ये पांच मा प्रक्रण एक्सोपिस्तालिस मी वात मा येवु लख्यू छे कि वच्णा स्वामी नाराण्य भगवान मानी ने जे भजे एनी अंदर येवा गुणा आवी जै और भगवान तो अपार ना अपार रे जेम समुद्र माथी गमेत येटलू पाणी लोको पीवे, खेचे, काडे, चता पण समुद्र क्यारे खाली न थाई, येम भगवान स्वामी नारणनू व्यक्तित्वा पण ए सागण समु अगाध हतु, आजे येमना गुणोंनू आपणे आ स्मरण कर्यू, येनों हेतु ये सिद्ध थाईश, तो एटला माटे भगवान स्वामी नारणने जेवा आपणे समझिये, एवा आपणे थाई जेए, एवा गुणों आपणामा सिद्ध थाई, ते एटला माटे एमना गुणोंनू श्रवन, वांचन, मनन, चिन्तवन, आने एव भगवान जेमा प्रगट रहा चे, एवा गुणाति सत्पुरुष, वर्तमान काड़े परंपुज्य महन स्वामी महराज, एमना गुणोंनू जेव चिन्तवन, मनन आपणे करिये, तो आपणे एंदर पण एवा गुण आवे चे, तो आ रिते भगवान स्वामी नाराण पोते, एवा सर्वा अवता पुर्षोतम नाराण हता, अने एमना गुणों, एमना जो श्री मुखे, जे वचना वृतमी अंदर केवाया चे, एना आधारे एमनू व्यक्तित्व, ये आपणे कई-केनी अल्प जाखी करी, आजे एमना पर्व प्रसंगे, आपणे जारे आ श्री हरी पर्व मनावी रहा चे, एमना जन्मों सव प्रसंगे, त्यारे एमना चर्णों नियंदर आपणे प्रार्थना करीए, कि एमना गुणों माज आपणू मन हर हम्मेश निमग नरे, एमना चरीत्रों ना चिंत्वन माज आपणू जीवन पसार थतूरे, अने ते द्वारा आपणे पण एमना जि हवे आपने सो परम पुझे प्रमुक्स्वमी महारादना आशीर वचोनोनु श्रवन करिये कृतार थेये एम जनाय चेकता मारा पिंड ब्रह्मान मामली जे होय आंग माते ब्रह्मान माहोय वडी ते माटे तमे साबडो सत संगी सहु नर नार जे जे थाय चे जक्तमा तेनो बिजो नथे कर नार चेका अप्रमान आज जगतमा जे कही थाय ऺज़ो कई करता नहीं आउ जगत ने अंधकोटी ब्रह्मा नो करता एक तुर एक प्रमात मा आई जगतनों अप्रमान निस्चेक औरहो हो अब प्रताप शेमारू धरू आहरू ऑल जगत्मां बद्दू चे थाई शेपन मुझ करू बिजो कोई करता छे नहीं ए रिते महाराज ने विशे नहीं आपनी जो करता पराने निश्टा रे तो बशी आपने वह दो आवे नहीं काक्वान अने केम करिऊ आप फलोन केम थेऊ यह आपना मनमा जे संसेव थाई शे संसे जो थाई यह डगमक थाई यह ए इतले महाराज पुतानो स्वरूपनो महिमा आज ते समझावाज शे अने आज द्रडता साथ है तम्हें बख्ती करो तो तो तम्हें आलोग शूखाव से यह आनन्दा शे कातो रातनी वाद छे कांटनी वाद शे वाल अती रहश्य वाल तो कोग डड़ा लेरमो आवी घ्या हुए तो तो पुताना प्रभावनी वातो निक रही है अने यह सूखा आपना वी सब्सक्राइब केवाने जे मन मंढ हो एका बदू कितलो छे तर कोग ड़ाव आपने इमना प्रभाव नी वात आवी सावर में आपने इस जो अपना जि स asphalt ने हिए प्रमाने महाराजी यहां पधास्ति ने समने समझा यर्थ वाध्न थे कवी और बिदा I Calvin पर अगुन वे शक्ता ना थी, यह बगवान वे शे आगु करता पनाने निश्टा सम्जन पन राख्वी। पर अच्व करता पनाने निश्टा सम्भान पनाने भूले शे आग्ना पनाने विरूद चाले तो पसी बगवान के आपने जाडवे शे आपनाने भगवान करता पनाने भक्ती करें नहीं तो तमे नचिंतरे जो करू तमारे काई न थी, जे मढ़्या छे तमने ते पार छे अक्षर थी। महाराज बात करेंए आरते तमने शूख आऊशे और परम्सूख प्राप्त थाशे आते तमने न च्चिंतरे जो कहें मढ़ो नथी, तमारे कोई जातनी चिंतरे करवानी छे ने, महारो जो दरड़ आश्रो करें मारी भक्ती करशो, मारी आग्ना पार शो तो तमारे पसे तम में भूत थेश, प्रेत थेश, राक्षास थेश, के भिजा भर्माना लोक में जिश, के इंद्राना लोक में, क्या इए चिंत्या नहीं, बशसि भग्वान पोताना धाम पेशार्षिर महारा, के मारी आग्निया उपास ना द्रड राख शो, तो तमारे कोई चिंता करवान जरोर नथी बले बिजू गमे एतलो आगू पास होई शे परना बेवस्तू दर रशे तो तमने साच्पिलेश मारा दामने पमानिश ले निचिंत रेज़ो कोई जातनी चिंता करवानू कारण छे कोई मानस ने पास है मुँ मोटी पेटी चालती हो करोड अब जो रूपिया होए यहने पसी दुकार पड़े तेम थाए कावू बिखारी थे जेश के बुखे मरीश कारे जाना छे के पेटी टूरिद भीजे ए बगवानने आपने आश्रे छे एटले आपने कोई जातनों अधो ना आवे एटले महाराज के छे काप्रमाने तमने मढ़्या छे ते पार छे अक्षर थी अक्षर एटले गुनात्यान स्वामी ए बगवाननू दाम छे और एसी परभरमात्मा श्रजी महाराज पुर्ण पुर्षोतम छे एवा पुर्षोतम नाराण एवु तमने मढ़ो छे अक्षर दामा थी ठे ठाई आयो छे एवु तमे मने समझो अक्षर दामनों अधिर्पती कहिए पन आ रिते जो आपड मही मा समझे तो वशे कोई जातनों अधो आवे नई अत्यारे चाली रहली कोरोना महमारीनी या विपरित परिस्तितिमा कोरोना थी बच्वा माटे आपने सव ये सतर्खता अने सावचेती राखवी खुब जावाशक छे अने ते सावचेती ना पगला रुपे आपने सव मास्क अवश्य पैरिये चोव फूट जेटलू सोशिल डिस्टन्स अवश्य राखे सेनेटाइजर के साबुथी वारमवार हाथ अवश्य धोईए अगत्यना कामसीवाई गर्नी बहार न निकड़िए सरकारश्री द्वारा सुचित कराएला कोरोनाना लक्षणों जेवाके ताव, शर्दी, खांसी, श्वासलेवामा तकलिफ वगेरेनी असर जनाए तो तेनी अउगल ना करया वगर तूरतज डॉक्टरनी सनामुजब सारवार लईए कोरोनानी रसी अवश्य लईए तर रोज भगवानने प्राथना करिये तो कोरोना थी बचवा माटे आटली बाबतोंनु ध्यान आपने सव अवश्य राखिये सावचेत रहिए, सुरक्षित रहिए श्रीहरी जयनती परवना आ चतुर्त दिननी सभानी अत्रे पुर्णा होती थाई छे सर्वने जे स्वामिनाराय गुनातितं गुरुम् प्राप्या ब्रह्मरूपं निजात्मनह विभाव्यना सभावेना स्वामिनारायनं गजे श्रीहरिम साक्षरं सर्वदेवेश्वरं भक्तिनार्मात्मजं दिव्यरोपं परं शान्तिदं मोक्तिदं कामदं कारणं स्वामिनारायनं नीलकंठं बजे श्रीहरिम श्रीहरिम